हेलो एवरीवन, आज हम लोग करेंगे लेसन 23 बहू की विदा। विदा मतलब शादी के बाद जब लड़की की विदाई होती है उसे हम कहते हैं विदा। विनोद रस्तोगी सफल एकांकीकार हैं। एकांकी को नाटक का ही एक प्रकार कहा जा सकता है। प्रस्तुत एकांकी बहू की विदा दहेज की समस्या को लेकर लिखी गई है। इसके अंत में दहेज की समस्या का समाधान भी प्रस्तुत करके लेखक ने सराहनीय कार्य किया है। सराहनीय यानी कि तारीफ के काबिल। पात्र परिचय यानी कि इस कहानी के कैरेक्टर्स। जीवन लाल एक धनी व्यापारी, व्यापारी बिजनेसमैन। अवस्था 50 वर्ष, अवस्था यानी कि एज। राजेश्वरी जीवन लाल की पत्नी, अवस्था 46 वर्ष। रमेश जीवन लाल का पुत्र, अवस्था 22 वर्ष। कमला रमेश की पत्नी, अवस्था 19 वर्ष। प्रमोद कमला का भाई, अवस्था 23 वर्ष। कमरा आधुनिक ढंग से सजा है। आधुनिक यानी मॉडर्न। सामने की ओर बाएं कोने में रेडियो और दाएं कोने में पुस्तकों का रैक है। कमरे के बीच में सोफा सेट है। छोटी गोल मेज पर सुंदर फूलदान रखा है। कमरे में दो द्वार हैं। सामने वाला द्वार अंदर जाने के लिए है और बाईं ओर का द्वार बाहरी बरामदे में खुलता है। दोनों द्वारों पर पर्दे पड़े हैं। दाईं ओर खिड़की जो खुली हुई है। पर्दा उठने पर जीवनलाल खिड़की के समीप खड़े हुए दिखाई पड़ते हैं। वह बाहर की ओर देख रहे हैं। भरे चेहरे पर बड़ी बड़ी मूछें हैं। सिर गंजा है। धोती कुर्ता पहने हैं। मुख पर गंभीर और समृद्धि के चिन्ह हैं। उनसे दूर कुछ हटकर ही प्रमोद विनम्र भाव से खड़ा है। वह पैंट और बुशर्ट पहने हैं। प्रमोद यानी कि कमला का भाई, जो कि जीवनलाल की बहू है। चेहरे पर निराशजन्य करुण भाव है। निराशजन्य यानी कि जब इंसान निराश होता है और करुण यानी दयनीय। प्रमोद आगे बढ़कर धीमी स्वर में, क्या निर्णय किया आपने? जीवनलाल, विदा नहीं होगी। प्रमोद, लेकिन जरा सोचिए तो, यदि आपने विदा नहीं की तो बहन की क्या दशा होगी? जीवनलाल, मैंने उसकी दशा का ठेका नहीं लिया है। प्रमोद, हर लड़की पहला सावन अपनी सखी सहेलियों के साथ हंस खेल कर बिताने का सपना देखती है। जीवनलाल, जानता हूँ। जीवनलाल सोफे पर बैठकर जम्हाई लेते हैं। जम्हाई यानी उबासी, मानो प्रमोद की बातों से उब रहे हों। प्रमोद, यह जानकर भी।
जीवनलाल, अपना निर्णय सुना चुका हूँ, विदा नहीं होगी। प्रमोद, यदि मैं कमला को बिना लिए ही गया तो माँ का हृदय टूट जाएगा। जीवनलाल, मैं मजबूर हूँ। अगर माँ बहन का इतना ही ख्याल था तो दहेज पूरा क्यों नहीं दिया? प्रमोद दीन स्वर में, अपनी सामर्थ्य के अनुसार जितना भी हो सका हमने दे दिया। सामर्थ्य यानी जितनी उनमें हिम्मत थी। फिर भी अगर। जीवनलाल कड़े स्वर में, अगर तुम्हारी सामर्थ्य कम थी तो अपनी बराबरी का घर देखते, झोपड़ी में रहकर महल से नाता क्यों जोड़ा? प्रमोद हाथ जोड़कर, जी। जीवनलाल उठकर आवेश में टहलते हुए, देना तो दूर, बारात की खातिर भी ठीक से नहीं की गई। मेरे नाम पर जो धब्बा लगा, मेरी शान को जो ठेस पहुंचा, भरी बिरादरी में जो हंसी हुई, उस करारी चोट का घाव आज भी हरा है। जाओ कह देना अपनी माँ से कि अगर बेटी विदा कराना चाहती है तो पहले उस घाव के लिए मरहम भेजे। प्रमोद जी, आप इस समय तो विदा कर दें, हम गौने में आपकी हर मांग पूरी करने की चेष्टा करेंगे। जीवनलाल, मैंने दुनिया देखी है प्रमोद, यह बाल धूप में सफ़ेद नहीं हुए। यानी कि जीवनलाल कह रहे हैं कि जो उनकी उम्र हुई है और उनके बाल सफ़ेद हो गए हैं, वो उम्र के चलते हुए हैं, सिर्फ धूप में नहीं हुए, यानी उनको ज़िंदगी का एक्सपीरियंस है। और तुम उत्तेजित स्वर में, कल के छोकरे मुझे बेवकूफ़ बनाना चाहते हो? प्रमोद, यह आप क्या कह रहे हैं? जीवनलाल, ठीक कह रहा हूँ, मेरा फैसला आखिरी है। विदा तभी होगी जब 5000 नगद दायां हाथ फैलाकर इस हाथ में रख दोगे। यानी कि जीवनलाल दायां हाथ फैलाकर कहते हैं कि पहले इस हाथ में 5000 रुपये रख दो, तब तुम्हारी बहन को विदा देंगे, यानी कि तब उसे उसके मायके भेजेंगे। प्रमोद आवेश में, यह तो सरासर अन्याय है। शिकायत आपको हमसे है। उस भोली भाली लड़की ने आपका क्या बिगाड़ा है जो विदा ना कर कर आप उससे बदला ले रहे हैं। यहाँ पे भाई कहता है प्रमोद कि मेरी बहन कमला को विदा कर दीजिए, नहीं तो उसका दिल टूट जाएगा, वह दुखी हो जाएगी। अगर रमेश बाबू होते, रमेश आपको याद होगा कि वह जीवनलाल के बेटे हैं और कमला के पति। जीवनलाल तो क्या कर लेता, मेरे सामने मुंह खोलने की हिम्मत नहीं है उसमें, वह मेरा बेटा है, तुम्हारी तरह बड़ों के मुंह लगने की बदतमीजी करने वाला कोई आवारा छोकरा नहीं। प्रमोद आप अपमान से तिल मिलाकर, बाबूजी बेटी वाला समझकर ही आप मेरा अपमान कर रहे हैं, किंतु यह ना भूलिए कि आप भी बेटी वाले हैं।
जीवनलाल, हाँ हम बेटी वाले हैं, लेकिन तुम्हारी तरह नहीं। पिछले महीने हमने भी अपनी गौरी की शादी की है। वह खातिरदारी की कि बारात वाले दंग रह गए। इतना दहेज दिया कि देखने वालों ने दांतों तले उंगली दबा ली। दर्द मिश्रित आवेश। तुम मेरी बराबरी करोगे? बेटी वाले, बेटी वाले होकर भी हमारी मूछ ऊंची है, समझे? तो प्रमोद यहाँ पे रिक्वेस्ट करता है जीवनलाल से कि आप ऐसा मत कीजिए मेरी बहन के संग, आपकी भी तो अपनी बेटी है। तो इस पर जीवनलाल जवाब देते हैं कि हमने अपनी बेटी को बहुत अच्छे से विदा किया, बहुत अच्छे से सबकी खातिरदारी की, तुम क्या हमारी बराबरी करोगे? प्रमोद जी। जीवनलाल, रमेश गया है गौरी को विदा कराने, कलाई पर बंधी घड़ी देखकर कुछ देर में उसे लेकर आता ही होगा। मेरी बेटी पहला सावन यहाँ बिताएगी। तुम्हारी बहन के सपने कभी पूरे नहीं होंगे और उसके सपनों के खून का दाग तुम्हारे हाथों और तुम्हारी माँ के आंचल पर होगा, समझे? यानी कि जीवनलाल प्रमोद की बहन को उसके मायके नहीं भेज रहे हैं और कह रहे हैं कि इस चीज़ के जिम्मेदार तुम लोग खुद हो। प्रमोद व्यंग से, जो हमारी बहन है क्या वह आपकी कोई नहीं है? यानी कि आप उसे इतना बड़ा दुख दे रहे हो, वो भी तो आपकी कोई है, बहू ही सही। जीवनलाल तेजी से, बेटी और बहू को एक तराजू में तोलना चाहते हो? बेटी बेटी है और बहू बहू है, यानी कि बेटी और बहू को एक समान रखना चाहते हो। तो जीवनलाल कहते कि ऐसा नहीं होता, बेटी बेटी होती है और बहू बहू, यानी दोनों में बहुत अंतर होता है। प्रमोद, ठीक है, जब आप अपनी जिद पर अड़े हैं तो विनती करना व्यर्थ है। रुक कर धीमे स्वर में, क्या जाने से पहले एक बार बहन से मिल सकता हूँ? जीवनलाल, जरूर, और हाँ, उसे यह भी बताते जाना कि अगली बार मेरे लिए मरहम लेकर विदा कराने कब आओगे। ऊंचे स्वर में, अरे सुनती हो गौरी की माँ, जरा बहू को भेज दो, अपने भाई से मिल ले आकर। सहज स्वर में। फिर ये बड़े ही आराम से कहते हैं, मैं तब तक देखूं कि माली के बच्चे ने झूला डाला है या नहीं। यानी माली को कहीं झूला डालना है तो उसी की बात कर रहे हैं। द्वार की ओर बढ़ते हैं। द्वार का पर्दा हटाकर मुड़ते हुए, गौरी के लिए झूला डाल रहा हूँ लॉन में। मतलब जीवनलाल कैसे दिखा रहे हैं कि वह अपनी बेटी का कितना ख्याल रखते हैं, और यहाँ पर उनकी बेटी की उम्र की जो बहू है उसे वो किस तरह से दुख दे रहे हैं।
जीवन का प्रस्थान यानी जीवन लाल वहाँ से चले गए। प्रमोद थका सा सोफे पर बैठ जाता है। अंदर से कमला आती है। चांद से सुंदर मुखड़े पर उदासी की घटा है। हाथों में लाल चूड़ियां हैं। रेशमी साड़ी ब्लाउज पहनी है। प्रमोद के पास आकर खड़ी हो जाती है, सिर नीचे किए हुए। प्रमोद भारी स्वर में, बैठ जाओ कमला। कमला पास ही बैठ जाती है। प्रमोद, अच्छी तरह तो हो? कमला सिसकने लगती है। जब प्रमोद पूछता है कि तुम ठीक हो तो इस पे कमला सिसकने यानी रोने लगती है। प्रमोद आर्द्र स्वर में, पागल ना बनो कमला, रो मत। इन मोतियों का मूल्य समझने वाला यहाँ कोई नहीं है। पानी में पत्थर नहीं पिघल सकता, यानी कि तुम्हारे दुख को यहाँ कोई नहीं समझेगा। कमला सिसकती हुई, भैया क्या? प्रमोद, घबराओ मत, मैं जल्दी ही फिर आऊँगा और उस बार विदा अवश्य होगी, क्योंकि मैं चोट का मरहम लेकर आऊँगा, यानी कि वह जीवन लाल के लिए पैसे लेकर आएंगे। कमला ना समझने के ढंग से, मरहम? प्रमोद, हाँ कमला, हमारे व्यवहार से बाबूजी के कलेजे में घाव हुआ है। उन्हें मरहम चाहिए और उस मरहम की कीमत है 5000 रुपये। कमला चौंक कर भाई की ओर देखती है। प्रमोद, तुम चिंता ना करो कमला, मरहम का प्रबंध हो जाएगा। इस गिरे हाल में भी मकान 7-8 हजार में बिक ही जाएगा। गिरे हाल यानी कि जो प्रमोद का मकान था थोड़ा पुराना हो गया होगा, तो कहता है कि इस हाल में भी वो मकान जो है 7-8 हजार में बिक्री हो जाएगा और उसमें से 5000 रुपया वो जीवन लाल को दे देंगे। कमला व्याकुलतापूर्ण आग्रह से, मेरी विदा के लिए घर ना बेचना भैया, आपको मेरे सुख सुहाग की सौगंध। प्रमोद, यह क्या कह रही हो तुम? क्या तुम नहीं चाहती कि पहला सावन सखी सहेलियों के साथ माँ के घर बिताओ? फिर कमला आगे कहती है, किस लड़की की यह कामना नहीं होगी भैया, लेकिन उस कामना की पूर्ति के लिए इतनी बड़ी कीमत चुकाना कहाँ तक ठीक है। साल दो साल में बिमला का ब्याह भी आपको करना है। आवेश में आकर। प्रमोद बीच में ही, लेकिन तुम? कमला, मेरी चिंता ना करें, सच विदा ना होने से मुझे जरा भी दुख ना होगा। प्रमोद, कमला।
कमला, गौरी आ रही है, बहुत अच्छा स्वभाव है उसका, हर समय हंसती हंसाती रहती है। उसके साथ रहकर मुझे सहेलियों की कमी बिल्कुल नहीं अखरेगी, आप विश्वास करें भैया। तो यहाँ कमला कहती है कि नहीं भैया, अपना घर का मकान मत बेचना इन पैसों के इंतजाम के लिए, कि मैं दुखी नहीं होंगी। और फिर जो कमला की जो ननद है गौरी, वो भी आ रही है और उसका स्वभाव बहुत अच्छा है, तो वो हंसती हंसाती रहेगी कमला को और उसे सहेलियों की कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी। फिर प्रमोद कहता है, प्रमोद, लेकिन आज नहीं तो कल रुपए तो देने ही पड़ेगा, रुपया तो देना ही पड़ेगा। कमला, कागज के टुकड़ों पर अपना स्नेह और प्यार बेचने वालों के बीच तुम इस तरह कब तक रह सकोगी? कमला, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा भैया, माँ जी तो ममता की मूर्ति हैं ही, बाबूजी जरा जिद्दी स्वभाव के हैं, समय के साथ वह भी भूल जाएंगे। प्रमोद, मुझे तो ऐसा लगता है कि सब एक ही धातु के बने हैं। हो सकता है माँ जी की ममता सिर्फ दिखावा हो। एक ही धातु के बने हैं कि यानी कि एक ही तरह के हैं सब के सब, कि जिस तरह जीवनलाल है ठीक उसी तरह की उनकी पत्नी भी है। अंदर से राजेश्वरी का प्रवेश। गोरा रंग, स्वस्थ शरीर, सफ़ेद साड़ी और ब्लाउज पहने हैं। राजेश्वरी, कैसा दिखावा भैया? प्रमोद चौंक पड़ता है। कमला और प्रमोद उठने का उपक्रम करते हैं, यानी वो सोफे से उठ जाते हैं। राजेश्वरी दूसरे कोच पर बैठती हुई, बैठे रहो तुम लोग। हंसकर, क्या बातें हो रही हैं भाई बहन में? प्रमोद, बस कुशल क्षेम पूछ रहा हूँ। राजेश्वरी, हाँ, विदा के लिए क्या कहा उन्होंने? प्रमोद मौन रहता है। कमला दृष्टि नीचे कर लेती है। यानी कि जीवनलाल की जो पत्नी है राजेश्वरी, वो आती है और वो पूछती है कि क्या कहा उन्होंने विदाई के लिए। तो प्रमोद चुप हो जाता है और कमला आंखें नीची कर लेती हैं, यानी कि एक तरीके से चुप रह के वो बता देते हैं कि जीवनलाल ने हाँ नहीं किया है। राजेश्वरी समझ गई, अपनी जिद के सामने तो वह किसी की सुनते ही नहीं। अब तुम्हारी चिट्ठी आई थी तभी मना कर रहे थे, मैं तो समझाते समझाते हार गई। क्या कहा उन्होंने? प्रमोद अभी भी मौन है, मौन यानी कि चुप। राजेश्वरी, मुझसे शर्म कैसी, मेरे लिए जैसा रमेश वैसे ही तुम। बोलो कितना रुपया चाहते हैं वह? प्रमोद, जी जी रुपए की तो कोई बात नहीं है, वह तो। राजेश्वरी प्रमोद की ओर गूढ़ दृष्टि से देखती हुई, बोलो कितना रुपया लेकर वह विदा करने को तैयार हैं? चुप क्यों हो, बताओ।
प्रमोद धीमी और उदास स्वर में, 5000। यानी कि प्रमोद यहाँ छुपाने की भी कोशिश करता है कि नहीं नहीं पैसे की कोई बात नहीं है, पर राजेश्वरी तो सारा हाल जानती है, तो वो पूछ कर ही दम लेती है। फिर प्रमोद बता देता है कि 5000 रुपये। राजेश्वरी, बस मैं देती हूँ तुम्हें। उनके मुंह पर मार कर कहना कि यह लो कागज के रंग बिरंगे टुकड़े जिन्हें तुम आदमी से ज़्यादा प्यार करते हो। उठकर सामने वाली द्वार की ओर बढ़ती हुई, मैं अभी लाती हूँ। तो यहाँ पे जो राजेश्वरी हैं, जीवन लाल की धर्म पत्नी, वह कहती कि मैं ही 5000 रुपये दे देती हूँ। प्रमोद उठकर, ठहरिए माँ जी। राजेश्वरी रुक जाती है और मुड़कर प्रमोद की ओर देखती है। प्रमोद, मुझे रुपए नहीं चाहिए, मैं बिना विदा कराए ही जा रहा हूँ। कमला उसी प्रकार मूर्तिवत बैठी है, यानी कि कुछ नहीं बोलती। राजेश्वरी लौटती हुई, यह क्या कह रहे हो बेटा, मेरे रहते विदा ना हो, यह कभी नहीं हो सकता। मैं माँ हूँ, माँ के दिल को समझती हूँ। भारी स्वर में, जिस तरह उतावली होकर मैं गौरी की राह देख रही हूँ, उसी तरह तुम्हारी माँ भी कमला की राह देख रही होगी। नहीं, विदा जरूर होगी, तुम अकेले नहीं जाओगे। तो यहाँ पे राजेश्वरी जी बहुत ही अपना अच्छाई दिखाते हुए कहती हैं कि नहीं नहीं, मैं तुम्हारी माँ का दुख समझती हूँ कि जिस तरह वह गौरी का इंतज़ार कर रही हैं, ठीक उसी तरह तुम्हारी माँ भी कमला का इंतज़ार कर रही होंगी, तो तुम ज़रूर उसे विदा करा कर ले जाओ, अकेले मत जाना। कमर में चाबियों का गुच्छा निकालकर कमला की ओर बढ़ाती हुई। तो राजेश्वरी जी अपने कमर से चाबियों का गुच्छा निकालती हैं और कमला को देते हुए क्या कहती हैं, जा बेटी तिजोरी से रुपए निकालना। कमला गुच्छा लेने के लिए हाथ आगे नहीं बढ़ाती। प्रमोद खिड़की की ओर मंद गति से बढ़ता है, मंद गति यानी धीरे धीरे। राजेश्वरी जाती क्यों नहीं, गुच्छा कमला के हाथ में थमाती हुई, जल्दी कर। तो राजेश्वरी जी कहती हैं कमला को कि जा जल्दी कर। कमला उठकर माँ जी कहती हैं और फिर सिसकने लगती है। राजेश्वरी मेरी बेटी कहकर उसे हृदय से लगा लेती है। जीवनलाल बाहर से, अरे सुनती हो, गौरी के आने का समय हो गया है, तुमने स्वागत की कोई तैयारी नहीं की। राजेश्वरी कमला से, जा बेटी तू अंदर जा। कमला अंदर जाती है। प्रमोद मुड़कर बाहर वाले द्वार की ओर देखता है जिधर से जीवनलाल आते हैं। जीवनलाल, अरे तुम यहाँ खड़ी हो, ज़रा तैयारी करो स्वागत की, ज़रा यह भी तो देख लें कि नाक वाले अपनी बेटी का स्वागत कैसे करते हैं। यह भी देख ले, यानी प्रमोद भी देख ले कि वो अपनी बेटी का स्वागत कितने अच्छे तरीके से करते हैं।
राजेश्वरी चिढ़कर, गालियों के अलावा कभी सीधी बात नहीं निकलती मुंह से। अब देखो तब बढ़ेगी बातें, जब देखो तब बेढंगी बातें, कि आप तो हमेशा बेढंगी बातें ही करते हैं। जीवनलाल, यह लो, इसमें कौन सी गाली दे दी मैंने? राजेश्वरी, तुम समझते हो कि दुनिया में एक तुम ही इकलौते हो और सब नकटे हैं। नकटे यानी जिनकी इज्जत नहीं होती, नाक कटी हुई होती है। जीवनलाल, तुम्हें तो मेरी हर बात में बुराई ही बुराई दिखाई देती है। प्रमोद, तुम ही बताओ मैंने कोई बुरी बात कही है? प्रमोद धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ, ठीक ही कहा है आपने, आज के युग में पैसा ही नाक और मूंछ है। जिसके पास पैसा नहीं वह नाक और मूंछ होते हुए भी नकटा है, मूंछ कटा है। नकटा और मूंछ कटा यानी कि जिसकी इज्जत नहीं होती। नेपथ्य से हॉर्न का स्वर, हॉर्न यानी गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ आती है। जीवनलाल प्रसन्न स्वर में, आ गई मेरी गौरी। राजेश्वरी से, अरे खड़ी खड़ी मेरा मुंह क्या देख रही हो, अंदर से मिठाई का थाल लेकर आओ। राजेश्वरी उसी प्रकार खड़ी रहती है। उसकी दृष्टि बाहर वाले द्वार की ओर है। प्रमोद भी उसी ओर देख रहा है। अंदर वाले द्वार के पर्दे की ओट में कमला खड़ी है। बाहर से उसका हाथ दिखाई पड़ रहा है। पर्दे की ओट में यानी पर्दे के पीछे, और पर्दा पकड़ के खड़ी होगी तो उसका हाथ भी थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा है। जीवनलाल बड़े उत्साह से द्वार की ओर बढ़ते हैं। तभी बाहर से रमेश आता है। एक हरे बदन का सुंदर नवयुवक है वह। पैंट और कमीज पहने हैं, हाथ में बरसाती कोट है, चेहरे पर उदासी का चिन्ह है। बरसाती कोट कोच पर रख कर चुपचाप खड़ा हो जाता है। कोच यानी कि वहाँ पे छोटा सा जो बेड होता है उसे कहते हैं। जीवनलाल बाहर वाले द्वार का पर्दा हटाकर बाहर झांकने के बाद घबराए हुए स्वर में, गौरी कहाँ है? रमेश धीमे स्वर में, वह नहीं आई। जीवनलाल, नहीं आई? क्यों, तबीयत तो ठीक है उसकी? रमेश, जी हाँ। जीवनलाल, फिर? रमेश, उन्होंने विदा नहीं की। यानी कि रमेश अपनी बहन को उसके ससुराल लेने जाता है, लेकिन वह भी अपनी बहन के बिना ही आ जाता है, क्योंकि उसकी बहन के ससुराल वाले भी उसकी बहन को विदा नहीं करते। रमेश, उन्होंने विदा नहीं की। राजेश्वरी हतप्रभ से कोच पर बैठ जाती है। कमला के हाथ में कंपन होता है जिससे पर्दा हिलता जाता है। प्रमोद बड़े ध्यान से जीवनलाल की ओर देख रहा है। प्रमोद देख रहा है कि अब जीवनलाल को कैसा लग रहा है कि जब उसकी खुद की बेटी नहीं आई। जीवनलाल जैसे किसी की जैसे किसी की छाती पर घुसा मार दिया गया हो। जीवनलाल की हालत ऐसी हो जाती है। विदा नहीं की, क्यों नहीं की विदा? रमेश कह रहे थे दहेज पूरा नहीं दिया गया। जीवनलाल बिगड़कर, हमने तो जीवन भर की कमाई दे दी और उनकी नज़र में दहेज पूरा नहीं दिया गया। लोभी कहीं के, लोभी यानी लालची। अब ये जो गौरी के ससुराल वाले हैं वो भी सेम बात बोलते हैं जीवनलाल की तरह कि इन लोगों ने भी दहेज पूरा नहीं दिया। इस पर जीवनलाल कहते हैं कि जीवन भर की कमाई दे दी, यानी ढेर सारे पैसे दे दिए, और उन्हें दहेज अभी भी पूरा नहीं लग रहा, कि बहुत ही लालची लोग हैं। राजेश्वरी उठकर, उन्हें क्यों भला बुरा कह रहे हो? बेटी वाले चाहे अपना घर द्वार बेच कर दे दें, पर बेटे वालों की नाक भौं सिकुड़ी ही सिकुड़ी ही रहती है। मतलब राजेश्वरी जी कहती हैं कि जो भी दे दो, जितना भी दे दो, भले ही बेटी वाले अपना सब कुछ बेच दें, फिर भी जो बेटे वाले होते हैं उनकी नाक ऊंची ऊंची रहती है, वह चिड़े ही रहते हैं, उन्हें कभी शांति नहीं होती। जीवनलाल, मगर शराफत और इंसानियत। राजेश्वरी बीच में ही, अब शराफत और इंसानियत की दुहाई देते हो, कुछ देर पहले तो। अब ये जो जीवन लाल हैं वो कहते हैं कि अरे शराफत और इंसानियत भी तो कुछ होती है कि इतना पैसा दे दिए और लालच बढ़ा लिया। तो इस पे राजेश्वरी जी कहती हैं तो अब आप शराफत और इंसानियत की बातें कर रहे हैं, कुछ देर पहले तो यानी कि आप यही सब कुछ तो अपनी बहू के संग कर रहे थे। जीवन लाल, चुप रहो तुम। राजेश्वरी, बहुत चुप रही, अब नहीं रहूंगी। आखिर क्या कमी है बहू के दहेज में, मगर तुम हो कि। जीवनलाल अनसुनी करके, मेरी बेटी को विदा ना करके उन्होंने मेरा अपमान किया है। मैं यानी जीवनलाल को अब कोई शब्द ही नहीं मिल रहे कहने के लिए। राजेश्वरी, तुम भी तो किसी की बेटी को विदा ना करके अपमान कर रहे हो किसी का। जीवनलाल चीख कर, गौरी की माँ। राजेश्वरी, अब भी आंखें नहीं खुली? जो व्यवहार अपनी बेटी के लिए तुम दूसरों से चाहते हो वही दूसरों की बेटी को भी दो। यानी कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बेटी के संग कोई अच्छा व्यवहार करे तो तुम भी दूसरों की बेटी को अच्छा व्यवहार ही करो। जब तक बहू और बेटी को एक सा नहीं समझोगे ना तुम्हें सुख मिलेगा और ना शांति। यहाँ पे कहती है बहू और बेटी में फ़र्क मत करो। जीवनलाल बेचैनी से इधर उधर टहलते हैं, वह हाथ मल रहे हैं, सिर नीचे झुका है। प्रमोद रमेश के पास जाकर खड़ा हो जाता है। तो जो प्रमोद है कमला का भाई, वो कमला के पति रमेश के पास जाकर खड़ा हो जाता है।
जीवनलाल, बहू और बेटी, बेटी और बहू, अजीब उलझन है, कुछ समझ में नहीं आता। फिर राजेश्वरी कहती हैं, अगर बेटे वाला यह याद रखे कि वह बेटी वाला भी है तो सब उलझने सुलझ जाएं। जीवनलाल रुक कर पत्नी की ओर देखते हुए, शायद तुम ठीक कहती हो। यानी कि अब जीवनलाल को यह बात समझ आ गई है कि वो जो कर रहे थे कमला के संग, अपनी बहू के संग, वो गलत कर रहे थे। प्रमोद आगे बढ़कर धीमे स्वर में, अब मुझे आज्ञा दीजिए बाबूजी। जीवनलाल चौंक कर, मतलब प्रमोद अब जाने की बात कर रहा है, तो जीवनलाल चौंक गए। प्रमोद, मेरी गाड़ी का समय हो रहा है, मैं जा रहा हूँ। द्वार तक आता है और फिर घूमकर, प्रमोद दरवाजे तक आता है और फिर घूमकर कुछ कहता है, मैं जल्दी ही फिर आऊँगा, विश्वास रखें, इस बार आपकी चोट के लिए मरहम लाना ना भूलूंगा, यानी कि मैं पैसे लेकर आऊँगा। जीवनलाल दुखी स्वर में, ठहरो प्रमोद, मुझे लज्जित ना करो बेटा, लज्जित यानी शर्मसार ना करो बेटा, मेरी चोट का इलाज बेटी के ससुराल वालों ने दूसरी चोट से कर दिया है। यानी कि जो चोट जीवनलाल को लगी थी और वो चाहते थे कि रुपए मिले, अब वही चोट, ठीक उसी तरह की चोट जीवनलाल को उसी की बेटी के ससुराल वालों से मिल गया है और अब उन्हें एहसास हो गया कि वह कितने गलत थे, अब वह बदल चुके हैं। तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि मेरी चोट का इलाज बेटी के ससुराल वालों ने दूसरी चोट से कर दिया है। प्रमोद लौटता हुआ आश्चर्य से, बाबूजी, हैरान हो जाता है प्रमोद इस बात पे। जीवनलाल नी विश्वास छोड़कर, कभी कभी चोट भी मरहम का काम कर जाती है बेटा। राजेश्वरी की ओर मुड़कर, अरे खड़ी खड़ी हमारा मुंह क्या ताक रही हो, अंदर जाकर तैयारी क्यों नहीं करती, बहू को विदा नहीं करना है क्या? तो अब जीवनलाल को सब कुछ समझ आ गया है कि वो जो कर रहे थे बिल्कुल गलत कर रहे थे और अब वह अपनी बहू को विदा करने के लिए तैयार हो गए हैं। कमला का हाथ पर्दे की ओट में हो जाता है, मतलब वो पर्दे के पीछे हो जाती है। वह हर्ष के आंसू पोंछती हुई शीघ्रता से अंदर आती है। हर्ष के आंसू यानी खुशी के आंसू, हर्ष यानी खुशी। रमेश और प्रमोद मुस्कुराकर एक दूसरे की ओर देखते हैं। जीवनलाल मंद गति से खिड़की की ओर बढ़ते हैं। तो रमेश और प्रमोद मुस्कुराकर एक दूसरे की तरफ देखते हैं और जीवनलाल फिर से खिड़की की तरफ बढ़कर चले जाते हैं। धीरे धीरे यवनिका गिरती है, यानी कि ये तो नाटक है तो ये प्ले है और प्ले के एंड में जिस तरह पर्दा गिर जाता है स्टेज के आगे, इसी तरह यहाँ पे भी पर्दा गिर जाता है। यवनिका का मतलब पर्दा।
तो बच्चों, ये बहुत ही अच्छी कहानी थी। इसमें हमें जो लोग लड़की की शादी के टाइम दहेज देते हैं और जो लड़के वाले लेते हैं उसके ऊपर कहा गया है कि कितनी गलत बात है। नोट के टुकड़ों से इंसानी रिश्तों को कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए। तो I hope आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and also do not forget to like and share this video. Thank you very much everyone. Bye bye.